टॉपिक दा नाम है, AC थ्रू LR-Circuit ए दे चो न सी की करना है, ईसी वान बाई वान इंडक्टर थे रिजिस्टर है या फिर कपैसिटर है उना दे थ्रू AC सप्लाए दे बारे चासी पाड़ ले आ होया हो नासी की करना है इना नू आपस चे सीरीज चे connect करना है different different combinations हो सकदे या L, R है C, R हो सकदा या फिर L, C circuit इस तरहां दे circuits जड़े है आसी इना नू सीरीज चे connect करांगे ये थे L दा मतलब हो गया साढ़े कोल inductance अगर inductance दी गाल है था आसी का दी गाल करांगे inductor दी गाल करांगे ते R तो आसी थे resistance कह रहे हैं अगर resistance है ता resistor दी गाल करांगे ठीक है inductor having inductance L, resistor having resistance R उन्हे ना दोना नू आसी की करना इस टॉपिक चे सीरीज चे connect करना है सीरीज चे connect चे किस तरह कर दे आसा नू ये चीज पहला तो पता है ता सी सीरीज चे connect करन तो पहला ए चीज ते आंचे रखनी है अगर इंड़क्टर दे नाल असी resistor connect कीता ता इंड़क्टर दा एक end रिजिस्टर दे एक end दे नाल ते जड़े बाकी दो end है उनना दे across असी की लगादांगे AC supply ठीके AC supply दा symbol असी इस तरह बना ने और AC source है और current किनना flow कार रहा circuit छे I current flow कार रहा और inductor having inductance L असी एथे लेख दे ता resistor है resistor having resistance R ए हो गया साड़ा circuit ठीक है हून असी की बोलांगे जो साड़े को ले इंड़क्टर है ए दे across suppose VL voltage जड़ी है ओ यूटिलाइज हो रही है मतलब potential drop across inductor is VL suppose और resistor दे across असी consider कर ली VR ठीक total EMF यह total supply that is E ए दे चो कुछ पाट that is VL is utilized along inductor and VR is utilized along resistor that is having resistance R ठीक हून इस तो बार असी की लिखांगे introduction दे वेच असी ए ही चीजा लिख देती है इस तो बार असी की लिखांगे इस तो बार असी लिखदांगे की इदे नाल असी की इसनू denote कर रहे है instantaneous value जड़ा पिछले topics चे सी instantaneous value का दी है EMF इसे तरह आए दे नाल current नू denote कर रहे हैं थीक है VL जो है सादे कोल दाट इस instantaneous value हमेशा असी instantaneous मतलब किसे इक time थे instantaneous value of EMF के दिये या फिर असी के दिये potential drop across inductor या voltage या simple अगर असी potential drop नहीं कहना ता असी कह सकते हैं voltage across inductor ठीक है इस तो बाद है VR that is voltage across resistor ये सारी है हो गया है जो असी introduction चे लिखांगे इस तो बाद असी one by one देखिए पहला VL दी value अगर असी mathematically लिखनी है ता using ohms law voltage नो असी कितना लिखांगे current current नो कादे नाल multiply करना होएगा इननों असी resistance दे नाल multiply करदांगे ये हो गई first equation एसे तरह इत्थे असी VR लिखांगे क्योंकि असी resistor दे across लिख्या एसे तरह inductor दे across VL ओदे लिवी current था सेम जा रहे है क्योंकि series चे हमेशा सेम current जाएगा ते inductor दे across जेडी resistance है जो पिछले topic चे पढ़े हैं उन्हों असी denote कर देया XL दे नाल और एन्हों असी बोलना की है inductive reactance ठीक है तासी resistance offered by inductor is XL ठीक हो गई हैं दो equations अड़े को उन्हें इस तो बाद असी की लिखांगे थे नाल थोड़ा जा लिखना भी है कि XL दा मतलब की है inductive reactance है और एक तरह दी resistance है offered by the inductor और यह दी value की नहीं हों दिया XL is equals to omega L उन्हों इस तो बाद असी की करना है इस तो बाद असी phasor diagram जेन्हों असी की है graph भी कह सक देयां between voltage and current उन्हों असी phasor diagram भी बोल सक देयां ठीके यह सारा कुछ असी क्यूं कर रहे हैं जितना की पिछले 2-3 topics असी कीते उन्हा सारे topics चे और यह सारे topics चे इकको link है at the end असी find out की करना है current दी value मतलब current दा expression find out करना है starting असी कित्थों कर देयां voltage दे expressions तो similarly यह वाले topic चे भी असी उही चीजा करनीया है पर थोड़ा जा तरीका change होएगा क्यूंकि इत्थे असी की है उन्हें इकनलों जादा जो कह दिये की circuit दे विच connections किते हैं और series चे किते हैं यह यह parallel चे भी हो सक देता होदे accordingly असी जो है थोड़ा तरीका change करांगे तांकि simplify हुन ग्राफ चे असी की कर रहे हैं सब तो पहला अगर असी देखिए इत्थे असी x-axis लेके चल देया और इत्थे असी y-axis कंसिडर किती है हो गया origin हुन इस तो बाद असी की करना है जो असी सारे पिछले तिन topics चे करके आया है यह वाली line डारेक्टों से तरह कादी लाइन हुन दिया यह EMF थी मतलब असी EMF एत्थे बना दित्ती E देना ठीक और यह दा अंगल असी कंसिडर कार लेया 5 ठीक 5 अंगल असी कंसिडर किता हुन असी की देखना है यह जड़ी total EMF है एक कादे कादे चे यूटिलाइज होगी इक कता inductor दे अंदर इक कसी कमांगे resistor दे अ इंड़क्टर है था VL है resistor है था VR है हुन उन्हानों असी किस तरह बनावांगे पहले असी VR दिगल करिये अगर असी resistor दे अक्रॉस AC सप्लाय वाले topic दिगल कर देया तो ओदे चसी की किता सी ओदे चे सदी डायग्राम कुछ इस तरह आई सी graph जो असी plot किता ओगर असी कोई भी face angle नहीं है जीरो डिगरी face angle है या फिर असी के ये EMF या current बोथ हार in face इसे तरह आसी इको लाइन ते बनाया आसी हून असी की करांगे इत्थों असी ए reflect नहीं करांगे कि इत्थे इत्थे ही current बना दिये नो क्योंकि इत्थे इदे नाल टोटल EMF नू डिनोट किता ह ना कि कले रिजिस्टर दी EMF नू कले रिजिस्टर दी EMF नू असी डिनोट किता है वी आरना उस टॉपिक चे कल्ला रिजिस्टर ही सी ताह आसी इतनाल टिनोट कर ले क्योंकि total supply कले रिजिस्टर दे अक्रॉस ही ड्रॉप होरी सी पर इत्थे की है inductor V है इसलिए असी की करा तोटल EMF नूँ अलाग तो लाइन नाल ड्रॉ करता हुन ज़ेडी आसी रिजिस्टर दी EMF लेके चल देया है सपोज उन्नों मैं इस लाइन ते ड्रॉ कर रही है दाट इस VR क्योंकि अगर आसी देखिये ता जे मालनों आसी प्लस वान दी एक टॉपिक दी गल कर देया है जिच्चे असी वेक्टर्स दी गल कर दे सी मालनों मेरे कुल कोई वेक्टर सीगा E उदे दो कॉंपोनेंट कह देते हैं मैं इक सीगा VR या इक है VL ता कॉंपोनेंट्स चे असी एसे तरह रिजॉल्व कर सकते हैं VR नुए मनलों इददर लेह ले है VL अगर आसी किसे वी वेक्टर नु है ता असी ऐसे तरह चल देया है ता ओही चीज असी एथे लयाके चल रहे हैं इस डारेक्शन चे में VR कंसिडर कर लिया, इस डारेक्शन चे सपोस VL है हुन पहला VR दिखाल कर देया, VR दे केस चे, करंट भी उसे डारेक्शन चे है ता अथे ही में एरो लगाके करंट बनाता अगर असी इंडक्टर दे कॉंसेट नू लेके चलिये, ता इंडक्टर वाले टॉपिक चासी की कर दे सी जिडा करंट सी, ओ की कर रहा है चासी, लैग बिहाइंड सी lag behind मतलब पिछे सी के देतों voltage तों by an angle of pi by 2 उत्थे ऐसी इस तरह बनाया सी graph एत्थे EMF सी और इना दोना दे विछ face difference सी गा pi by 2 दा यहां कहरे सी की EMF lead by an angle of pi by 2 to current या फिर current lags behind by an angle of pi by 2 from EMF ठीक है मतलब कहें दा की current जड़ा पिछे है 90 degree दे angle नाल के देतों EMF तों उत्थे E दे नाल टोटल जो भी इंड़क्टर दे क्रॉस सी गी EMF उन्नु दिनोट कर रहे सी इत्थे इंड़क्टर दे क्रॉस EMF नु का दे नाल दिनोट किता है VL दे नाल इस डारेक्शन चे है और current दी यह डारेक्शन जो है सुझेस्ट कर ली हुन इस तों बाद हुन अगर आसी देखिये इस डायग्राम नोँ दोना चे एंगल ते पाई बाई टू है ता एचीज भी सॉल्व हो गई और current ही पिछे है इंड़क्टर दी वोल्टेज तो बाई एन एंगल ओफ पाई बाई बाई टू बास जड़ी शेप है वो थोड़ ही चेंज हो गई क्यों क्यों के देच असी सर्केट दे अंदर दो चीजानों यूज किता इक क्वाईल यूज कर ली और इक असी रिजिस्टर यूज कर लिया इसलिए असी इत्थे हुन फेसर डायग्राम ये वाली कंसेडर करांगे उन इस तों बाद असी की चीज लेके च सल्यूशन करना है ओदे लिए असी इत्थे की कर देया इनूं कंप्लीट कर लन्या इनूं पैरलोग्राम बना लन्या इक इस तरह हुन असी इस पॉइंट्स नूं कंसेडर कर लन्या सपोज ए वाला पॉइंट है बी इस पॉइंट नूं असी सी कंसेडर कर लन्या और इस प calculate कर रहे हैं क्योंकि देखो at the end अगर असी find out की करना है असी find out current ही करना है ता current का देते dependent होएगा अगर असी ohms law भी लगाके देखे current calculate करना है ता सानू voltage दा पता होए ते सानू resistance पता होए पर सानू हुन series circuit पूरे circuit दिगाल करनी है मतलब मिननू e बारे knowledge होए और total जड़ी है voltage क किननी है यह पता होए ते current find out करन देले ही total resistance किननी है यह दो चीजा calculate करनी है इसलिए असी चीज calculate करना है पहला OC जो है उन्हों calculate करते है हुन जो OC है OC पहला भी calculate करना सिख्या होया resultant अगर calculate करना है ता resultant इत्थो किस तरह calculate किता जा सकदा है इत्थो अगर देखे ता पाइथ अगरस भी लग सक दिया जो maths चैसी कर दें OC हाइपॉटी न्यूज अगर करना है ता अंडरूट ओफ OA square प्लस AC square ता इत्थे की आ जाएगा साड़े कोल OA square प्लस AC square हुन इस तो बाद असी ना दिया हम values पुट करांगे जो साड़े कोल लिख थे AC है AC साड़े कोल का दे ब्राबर है OB दे ब्राबर है ता AC दी बजाया सी की कंसेडर कर लांगे OB कंसेडर कर लांगे ता इत्थे साड़े कोल की आ जाएगा OA square प्लस OB square हुने ना दिया हम values जो है वसी इत्थे substitute कर दांगे ता OC कैलकुलेट हो जाएगा OC मतलब असी की कैलकुलेट कर रहे है E छीक इस तो बात सानू की चाहिदा है OA साड़े कोल का दी value है अगर आसी देखे ता इस direction चासी VR नू कंसेडर की ता सी क्योंकि आसी EMF कैलकुलेट कर रहे है ता सी voltage इस दी ही values लेके चलांगे OA is a VR square प्लस OB साड़े कोल की चाल रहे है VL ता असी इत्थे की लिखरता VL square और OC साड़े कोल की है total EMF ता total EMF दी जगाते असी A वाली value पुट कर सकते है एस आड़े कोल equation number हो गई third इस तो बाद असी की करना है VR ते VL दी हा values पुट करदांगे VR दी value असी first equation चे लिखी सी IR VL दी value असी लिखी सी I into XL और XL दी अगर असी value पुट कर सकते है तो भी पुट करदने है थे VL की आ जाएगा आए नाल XL दी value है उमेगा L ठीके ए सारी चीज़ां आसी असी अथे substitute कर देया ता E की आ जाएगा साड़े कोल VR दी जगाते I square R square प्लस VL दी जगाते I square उमेगा स्केर L square एदे चोंजे असी देखे ता I square is a common ता I square नो असी common consider किता ठीक है अंदर की होया एदे चे ब्रेकेट छे बचेया R square प्लस उमेगा स्केर L square ठीक ता I square नो अगर अंडरूट तो बाहर लेए ता की आ जाएगा आये आजाएगा और अंदर की बचे अंडरूट of R square प्लस उमेगा स्केर L square ठीक होना अगर असी इनू जो है रियरेंज करके लिखे क्योंकि find out at the end की करना है current find out करना है ता इनू अगर असी रियरेंज करिये equation नो ता I is equals to E by की आजाएगा अंडरूट of R square प्लस उमेगा स्केर L square ता इदा मतलब जो ए डिनॉमिनेटर चे है that is our resistance हुन एक चीज और इनू असी resistance वर्ड दे नाल नहीं यूज करना इत्थे असी की करना है इक नवा वर्ड है that is impedance ठीक है जदो भी कदी असी सीरीज दे वेचे attach करता या मतलब असी सीरीज ही ना कहिए असी पैरलर चे भी connections लेके चलिए पर असी की कहिए इक तो जादा असी होदे चे add कर देती है जो appliance उन्हा नूँ असी की कहने है उथे अगर resistance find out करनी है resistance मतलब current नूँ जो चीज अपोज कर रही है उन्हों असी ना नाम देदने है impedance तासी की लिखांगे the effective opposition offered by the series combination कादा कादा series combination है inductor दा ते resistor दा और ओ की कर रहे है साधे कुल opposition offer कर रहे है किस चीज देली opposition है to the flow of alternating current is called impedance of LR circuit मतलब इन्हों असी उन्हों की कहना है impedance नाम देना लिखना है तासी अथे की लिखांगे i is equal to e by impedance नूँ z नाल दिनोट करना है ताव यहर असी लिखांगे z मतलब impedance और एदी value किन्ही है r square plus omega square l square यहनू याद रखना है for numericals इस तो बार असी की करना है जो है tan 5 calculate करना है मतलब angle किन्हा है अगर उन्हों असी calculate करिये ता angle calculate करना देले simply तो असी tan 5 अगर calculate करना है इस diagram तो ताव किन्हा आ जाएगा साड़े कुल ac upon oa और ac साड़े कुल vl है और oa साड़े कुल किन्हा है vr है इन्हादी यह values असी है थे put करदांगे i xl upon ir i nal i cancel हो जाएगा tan 5 दी value किन्हा आ जाएगी xl upon r यह xl दी असी value पुट कर दी है omega l upon r that is a value of tan 5 phi is here angle